Hi guys, welcome to electrical store house. आज हम बात करेंगे ब्रश कार्बन के ही क्यों बनाए जाते हैं, कॉपर के क्यों नहीं। तो हम पॉइंट वाइज देखेंगे कि ब्रश कार्बन के ही क्यों बनाए जाते हैं। So let's start the video. तो फर्स्ट पॉइंट है कार्बन इज सेल्फ लुब्रिकेटिंग। देखिए, कार्बन एक सॉफ्ट मटेरियल है जिससे इसकी स्लाइडिंग प्रॉपर्टी बहुत अच्छी है। इसी वजह से ये कम्यूटेटर पर अच्छे से स्लाइड करता है, मतलब फिसलता है, जिससे स्लाइडिंग के लिए इस पर इस पर किसी भी प्रकार के लुब्रिकेंट लगाने की आवश्यकता नहीं होती है। ये खुद का लुब्रिकेशन जनरेट करता है, या तो हम ये कह सकते हैं कि ये ऑटो लुब्रिकेटिंग होता है। ठीक है, जैसा आपने देखा होगा कि बियरिंग वगैरह में हम लोग ग्रिस डाल करके उसको स्लाइड कराने के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन कार्बन में ऐसी कोई ज़रूरत नहीं होती है। सेकेंड है हमारा carbon has a negative temperature coefficient of resistance, which means that its resistance falls as its temperature increases, which is opposite that of metal such as copper. देखिए, नेगेटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट का मतलब होता है जब टेम्परेचर इंक्रीज करेगा, मतलब बढ़ेगा, उस वक्त हमारा जो रेजिस्टेंस होगा वो डिक्रीज होगा, मतलब घटेगा। और पॉजिटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट का क्या मतलब होता है कि पॉजिटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट में जब टेम्परेचर बढ़ेगा तो हमारा जो रेजिस्टेंस होगा, रेजिस्टिविटी होगी, वो भी बढ़ेगी। ठीक है, तो कार्बन जो होता है हमारा वो नेगेटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट होता है, मतलब जब टेम्परेचर बढ़ेगा उस वक्त जो रेजिस्टेंस होगा वो घटेगा। ठीक है, देखिए जब कम्यूटेटर रोटेट होता है तो ब्रश और कम्यूटेटर के बीच स्पार्किंग होती है। ठीक है, और स्पार्किंग होती है तो वहाँ पर हीट जनरेट होता है, और हीट जनरेट होने की वजह से टेम्परेचर इंक्रीज होता है, टेम्परेचर बढ़ता है, जिससे रेजिस्टेंस जो होता है कार्बन का जो रेजिस्टेंस होता है वो कम हो जाता है और करंट ईजिली फ्लो हो सकता है। ठीक है, और कॉपर में जस्ट अपोजिट होता है। नेक्स्ट है हमारा carbon is softer than copper so will not damage the commutator. जैसा हमने अभी बात किया कि कार्बन जो होता है वो एक सॉफ्ट मटेरियल होता है, लेकिन जो कम्यूटेटर होता है वो wedge shaped hard drawn copper का बना होता है, मतलब एक हार्ड मटेरियल होता है। तो जब कम्यूटेटर रोटेट करता है तो ब्रश एंड कम्यूटेटर के बीच फ्रिक्शन होता है। यदि ब्रश को हम हार्डर रखेंगे तो कम्यूटेटर हमारा डैमेज हो सकता है। ठीक है, इसीलिए हम ब्रश को सॉफ्ट रखते हैं, और जिससे हमारा ब्रश भले ही ख़राब हो जाए लेकिन कम्यूटेटर नहीं ख़राब होना चाहिए। और जो ये ब्रश होता है वो घिसते घिसते कम्यूटेटर के शेप में हो जाता है, कुछ इस तरह से। देखिए, जब हम न्यू ब्रश लगाते हैं तो कुछ इस तरह रहेगा, लेकिन कम्यूटेटर के रोटेट को रोटेट करते करते वो कुछ इस शेप में हो जाएगा। ठीक है, उसी लिए हम ब्रश को सॉफ्ट रखते हैं और कार्बन का प्रयोग करते हैं, कार्बन ब्रश का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट है हमारा carbon will acquire the shape of the commutator segment and so will ensure maximum contact with them. जैसा मैंने अभी बताया, carbon take easily shape of commutator. ठीक है, जब कम्यूटेटर रोटेट करेगा तो कार्बन ब्रश और कम्यूटेटर के बीच फ्रिक्शन होगा, तो वो धीरे-धीरे जो ब्रश होगा वो कम्यूटेटर का शेप ले लेगा, कुछ इस प्रकार से। ठीक है, देखिए नेक्स्ट है हमारा carbon brushes have high resistance the make commutation easy. ठीक है, कार्बन ब्रश जो होता है उसका जो रेजिस्टेंस होता है वो बहुत हाई होता है, जिससे स्पार्कलेस कम्यूटेशन प्राप्त करने के लिए ही हम यूज़ करते हैं। मतलब स्पार्कलेस कम्यूटेशन प्राप्त करने के लिए हाई रेजिस्टेंस के कार्बन ब्रश का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है हमारा melting point of carbon is high. Carbon का जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो बहुत ही हाई होता है, लगभग 3550 डिग्री सेंटीग्रेड। ठीक है, और जो कॉपर का मेल्टिंग पॉइंट होता है वो होता है 1080 डिग्री सेंटीग्रेड, 1080 डिग्री सेंटीग्रेड। देखिए, जब कम्यूटेटर हमारा रोटेट करेगा तो ब्रश और कम्यूटेटर के बीच स्पार्क होगा, और स्पार्क होगा तो हीट जनरेट होगा, और इस हीट की वजह से हमारा ब्रश मेल्ट ना हो जाए, उसी लिए हम कार्बन ब्रश का यूज़ करते हैं, क्योंकि कार्बन ब्रश का जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो बहुत हाई होता है। ठीक है, 3550 डिग्री सेंटीग्रेड। ठीक है, तो यही सारे रीजंस हैं जिसकी वजह से जो ब्रश है वो कार्बन के बनाए जाते हैं। ठीक है, अब हम ब्रश के बारे में थोड़ा और जानते हैं। देखिए, the number of brushes in a commutator depend on amount of current to be collected. ठीक है, या इस फिगर से आप देख सकते हैं जो हमारे कार्बन ब्रश होते हैं वो कैसे होते हैं, स्टेशनरी होते हैं। ठीक है, और कम्यूटेटर हमारा क्या होता है, रोटेटिंग पार्ट होता है, लेकिन जो ब्रश होते हैं वो स्टेशनरी होते हैं। इन्हीं से हम, इन्हीं से टर्मिनल्स निकले होते हैं। ठीक है, सप्लाई के लिए। Carbon brushes are housed in the brush holder. A small spring keeps the brushes pressed on the commutator surface. Carbon brush carbon holder में लगाया जाता है। कम्यूटेटर पर कार्बन ब्रश का प्रेशर ब्रश होल्डर के पीछे लगे हुए स्प्रिंग के एडजस्टमेंट द्वारा किया जाता है। Current is collected from the sorry current is collected from the armature winding by means of two or more carbon brushes mounted on the commutator. ठीक है, मतलब ब्रश का कार्य यही होता है कि कम्यूटेटर से विद्युत धारा एकत्र करके उसे बाह्य कार्य परिपथ में भेजना। ठीक है, ब्रश का एक और कार्य होता है, ठीक है, यही कि वाइंडिंग को पैरेलल सर्किट में डिवाइड करना, ये भी ब्रश का बहुत बड़ा कार्य होता है। ठीक है, कार्बन ब्रश के अलावा भी हम एक और ब्रश का यूज़ करते हैं जिसे इलेक्ट्रोग्रेफाइट ब्रशेस भी कहते हैं। इसका भी प्रयोग बहुत सारी मशीनों में किया जाता है, ठीक है। जहाँ पर हम कार्बन ब्रश का यूज़ नहीं करते हैं वहाँ पर इलेक्ट्रोग्रेफाइट ब्रशेस का प्रयोग करते हैं। ये भी ऑटो लुब्रिकेंट होता है। अभी तक हमने कार्बन ब्रश से होने वाले एडवांटेजेस देख लिए। तो जब किसी चीज़ से कुछ एडवांटेज होता है तो उसका कुछ ना कुछ डिसएडवांटेज भी होता है। तो अब हम उसके डिसएडवांटेज के भी बारे में देख लेते हैं। पहला डिसएडवांटेज है कार्बन ब्रश का जो करंट डेंसिटी होता है वो सेवन से एट एम्पियर पर सेंटीमीटर स्क्वायर होता है, जबकि कॉपर ब्रशों का जो करंट डेंसिटी होता है वो 25 से 30 एम्पियर पर सेंटीमीटर स्क्वायर होता है। इसलिए कार्बन ब्रश का प्रयोग करने पर बड़े ब्रश होल्डर प्रयोग करने पड़ते हैं, जिससे लंबे कम्यूटेशन की आवश्यकता पड़ती है। इस प्रकार मशीन का मूल्य बढ़ जाता है, मतलब मशीन बहुत कॉस्टली हो जाता है। देखिए, कार्बन ब्रशों का जो कॉन्टैक्ट रेजिस्टेंस होता है वो अधिक होता है, जो कि एक अच्छी बात है, स्पार्कलेस कम्यूटेशन के लिए बहुत लाभकारी है। कॉन्टैक्ट रेजिस्टेंस अधिक होने के कारण जो वोल्टेज ड्रॉप हो सकता है वो दो वोल्ट तक हो सकता है, जो कि कॉपर ब्रशों की अपेक्षा बहुत अधिक है। इसलिए छोटी मशीनों पर कार्बन ब्रशों को लगाना उचित नहीं है, क्योंकि यह वोल्टता काफ़ी प्रतिशत हानि उत्पन्न करता है, ठीक है। और कम्यूटेटर एंड ब्रशेस का प्रयोग DC machine में, मतलब मोटर एंड जनरेटर में, स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर में, ऑटो ट्रांसफार्मर में और यूनिवर्सल मोटर में किया जाता है। यूनिवर्सल मोटर जैसे ड्रिल मशीन, इन सब में किया जाता है। आई होप आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you for watching my video.